हेलो एवरीवन, तो गाइस स्वागत है आपका Sonia'srecipes4you में। तो आज हम बनाने वाले हैं karelekirecipe, जो कि कुछ स्पेशल है, कुछ खास है, जो कि है dahi karela recipe. शायद ही आपने पहले कभी खाई हो, लेकिन आज आप इसे खा बनाकर खाएंगे तो बहुत ही खुश होने वाले हैं, क्योंकि ये रेसिपी जब आप बनाएंगे घर में तो बच्चे भी आपसे मांग मांग कर ये करेला खाने वाले हैं। तो रेसिपी थोड़ी भी यूज़फुल लगे तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ले लिए हैं 250 ग्राम के लगभग करेले और इनको मैंने धो लिया है। अब धो के इनका ये डंठल वाला पार्ट काट देंगे और इनका जो ऊपर का हिस्सा है, मतलब ऊपर से हम इनको छील लेंगे अच्छे से। ऐसे हम इनको छील लेंगे सभी को। यहाँ पर मैंने सभी करेलों को अच्छे से छील लिया है, ये देख सकते हैं आप, मैंने करेलों को सभी को छील लिया है। अब छीलने के बाद यहाँ पर जो इनका छिक्कल बचा है इसका आप जूस बनाकर भी पी सकते हैं।
डायबिटीज़ वाले पेशेंट के लिए इसका जूस बहुत ही बेनिफिशियल होता है, तो इन्हें भी आप यूज़ कर सकते हैं।
और यहाँ पर मैंने इन्हें बीच से कट कर लिया है। अब बीच से कट करने के बाद हमें जो इसमें जो बीज वगैरह जो होते हैं इसको बीज में से खाली कर लेना है पूरा। ये बीज हम इस तरह से इसका सभी निकाल लेंगे। ये देखिए मैं किस तरह से निकाल रही हूँ, सेम इसी तरीक़े से आपका अपना हाथ बचाते हुए आप निकाल सकते हैं सभी बीजों को। ये देखिए ऐसे हम इन सभी को खाली कर लेंगे। ये इस तरह आप सभी बीजों को निकाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह हम साफ़ कर लेंगे इन्हें। और साफ़ करने के बाद यहाँ मैंने सभी को साफ़ कर लिया है और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक मिला दिया है। नमक मिलाने के बाद मैं यहाँ पर एक गिलास के लगभग पानी डाल दूँगी। इन्हें ये अच्छे से डूब जाने चाहिए, हमें इतना पानी डालना है। और इनको हम एक तरफ साइड में रख देंगे ढक करके। और अब हम इसका मसाला बना लेंगे। तो यहाँ पर मसाला बनाने के लिए मैंने एक चम्मच राई के दाने ले लिए हैं। इनको हम रोस्ट कर लेंगे थोड़ा। रोस्ट करने के बाद अच्छे से जब ये रोस्ट हो जाएं तो हम इन्हें एक कटोरी में निकाल लेंगे। और कटोरी में निकालने के बाद यहाँ पर मैंने इसे थोड़ा सा कूट लिया है। कूट कर हम इनको बारीक पाउडर बना लेंगे, थोड़ा पाउडर बना लेंगे कूट करके। और पाउडर बनाने के बाद मैं इसको निकाल लूँगी एक कटोरी में। और अब मैं यहाँ लूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च है। और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ले लीजिएगा, मैंने एक चम्मच नमक लिया है। और यहाँ पर डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है।
और अब मैं यहाँ पर ये दो चम्मच सरसों का तेल ले लूँगी। जी हाँ, ये सरसों का तेल है, आप इसे अब मैं यहाँ पर अच्छे से इसको मिला लूँगी। आप जो तेल यूज़ करना चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। इस तरह हम इसका पेस्ट बना लेंगे। और पेस्ट बनाने के बाद अब हम करेले जो हमने भिगो के रखे थे उनको निकाल लेंगे पानी में से। ये देखिए, इस तरह हम सभी करेलों को निकाल लेंगे पानी से। और पानी से निकालने के बाद मैं जो मसाला बना के रखा था इसका, उस मसाले में हम इसको, ये जो हमने खाली किया था इनको, उसमें ये मसाला हम लगा देंगे। देखिए किस तरह से लगाना है, इसको घुमाते हुए ऐसे इसमें भर देना है पूरे मसाले को। इस तरह से हम मसाले को लगा देंगे एक एक करके, सभी मसाले, सभी में मसाला लगा देंगे एक एक करके सभी में। देखिए इस तरह से हम मसाला लगाते जाएंगे। और यहाँ मैंने सभी करेलों में मसाला लगा लिया है। अब यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज और चार मिर्चों को काट लिया है बारीक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और यहाँ पर मैंने हींग डाल दी है। हींग के बाद मैंने यहाँ जीरा डाला है।
गाइस, लाइट चले जाने की वजह से यहाँ प्याज और मिर्च को मैं शूट नहीं कर पाई हूँ।
और प्याज और हरी मिर्च को इसे भून लिया है। और यहाँ पर आधा प्याज ही हमको डालना है, उसके बाद हम ये करेले डाल देंगे और यहाँ पर ढककर इसको पका लेंगे।
जब करेले हाफ कुक हो जाएं तो जो आधा प्याज बचा हुआ है उसको हम इस स्टेज पर यहाँ पर डाल देंगे।
ये देखिए इस तरह से हम चलाते हुए इसको पका लेंगे अच्छे से। तो चलाते हुए अच्छे से भूनते हुए इसको पका लेना है। करेले हमारे गल जाने चाहिए, हमें तब तक इसको पकाना। यहाँ
तो करेले जब तक पक रहे हैं तब तक हम यहाँ पर मैरिनेट कर लेते हैं दही का।
है और यहाँ मैंने एक कप दही ले लिया है और दही के बाद इसमें डाल देंगे एक पिंच हल्दी का और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से फेंटना है, इसमें थोड़े से भी लम्प्स नहीं रहना चाहिए। थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे चला लेंगे। ये मैंने उसी कप में पानी ले लिया है जो उसमें दही रह गया था, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और देखिए गाइस, इसे हमें ढक ढक कर पकाना है जब तक ये गल ना जाए। ये देखिए इस तरह से हम चेक कर लेंगे, थोड़ा सा तोड़ करके देख लेंगे कि गला कि नहीं। तो ये गल चुका है अच्छी तरीके से। तब मैं इसमें ये मैरिनेट किया हुआ दही इसमें डाल दूँगी। अब इसको चलाते हुए हमें पकाना है गाइस, क्योंकि दही के फटने के चांसेस हो जाते हैं। तो आप इसे रेगुलर चलाते रहिएगा जब तक इसमें उबाल ना आ जाए एक।
आप इसे अच्छी तरह से चलाते रहिएगा। तो देखिए गाइस, दही को चलाते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं और ये पाँच मिनट में ही देखिए किस तरह से इसका कलर आया है और दही में डालने के बाद कितने ये टेस्टी से दिख रहे हैं। अभी से मेरे मुंह में पानी आ रहा है और इस स्टेज तक हमको इसको पका लेना है।
तो लीजिए, तैयार हैं हमारे दही वाले करेले और इंजॉय कीजिए। तो बताइए कि आपको हमारी दही karelekirecipe कैसी लगी। तो बनाइए, खाइए और सभी को खिलाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि आप कमेंट करने में इतनी कंजूसी करते हैं ना। कमेंट कीजिए यार, कमेंट करो और बताओ कि रेसिपी कैसी लगी। तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय Bharat. Thank you for watching. तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.